गाइस, मैं आज प्लान लेकर आया हूँ जिसका साइज़ है सत्ताईस बाई चालीस। फ्रंट इसका सत्ताईस फीट दिया, लंबाई इसकी चालीस फीट रखी है, जिसमें आपको five bedroom house plan complete दिखेगा। ये गांव के हिसाब से पूरी डिजाइनिंग की गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रंट एलिवेशन कुछ इस तरीके से बना हुआ है। सिंगल स्टोरी का आपका प्लान है, कम से कम खर्चे में तैयार करा सकते हैं। अब मैं आपको इसकी थ्री पूरी डिटेल में जानकारी दूंगा, तो बढ़ते हैं अपनी थ्री प्लान की ओर। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको प्लान मिलता है पूरा सत्ताईस बाई चालीस में ओनली। कंप्लीट अटी आपकी कुछ इस तरीके से दी है। वेंटिलेशन यहाँ पे आपको जाल भी दिया गया है, वेंटिलेशन कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो सबसे पहले बात करते हैं बाइक पार्किंग की। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। यहाँ पे आपको इस तरीके से न्यू न्यू वीडियो मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बाइक पार्किंग के लिए रैंप दी है। उसके बाद यहाँ पे आपको सीढ़ियाँ भी उपलब्ध कराई गई हैं। इस साइड आप देख सकते हैं पेड़ पौधा लगाने के लिए आपको स्पेस दिया हुआ है, देख सकते हैं आप। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं एंट्री गेट मिल जाता है। गेट आपका छः फीट का लगा है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले जीने के नीचे बाइक पार्किंग मिल जाती है कुछ इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके जीना मिल जाता है। जीना आपका तीन फीट का दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले हॉल मिल जाता है। काफ़ी बड़ा आपका हॉल दिया है। इस पूरे हॉल का मैंने साइज रखा हुआ है दस बाई सत्रह। ये दस बाई सत्रह का आपका हॉल दिया गया है, देख सकते हैं दस बाई सत्रह का हॉल में यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले रूम मिल जाता है। अगर आप इस रूम को बैठक बनाना चाहते हैं बैठक बना सकते हैं। वेंटिलेशन कुछ इस तरीके से आपको विंडो भी उपलब्ध कराई गई है, देख सकते हैं। इस रूम का मैंने साइज रखा दस बाई दस, ये दस बाई दस का आपका रूम दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जिस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको बड़ा सा रूम दिख जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं इस साइड आपको विंडो उपलब्ध आएगी वेंटिलेशन पर्पज से, वेंटिलेशन कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। इस रूम का मैंने साइज रखा दस बाई तेरह, ये दस बाई तेरह का आपका रूम दिया गया है। इसके जस्ट बगल में यहाँ पे आपको इस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको लैट्रिन बाथरूम कमांड मिल जाती है। इस लैट्रिन बाथरूम का मैंने साइज रखा है चार बाई दस, ये चार बाई दस की आपकी लैट्रिन बाथरूम कमांड बनी हुई है। इसके जस्ट बगल में यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। वेंटिलेशन विंडो भी दिख जाती है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से रूम दिख जाता है। इस रूम का मैंने साइज रखा हुआ है दस बाई दस, ये दस बाई दस का आपका रूम दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जिस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको जिस तरीके से रूम दिख जाता है। इस रूम का मैंने साइज रखा दस बाई बारह, दस बाई बारह का आपका रूम दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जिस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको लैट्रिन बाथरूम कमांड मिल जाती है कुछ इस तरीके से। इस लैट्रिन बाथरूम का मैंने साइज रखा हुआ है पाँच बाई आठ है, पाँच बाई आठ की आपके लैट्रिन बाथरूम कमांड बनी हुई है।
उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको जिस तरीके से एंट्री मिलता है, वेंटिलेशन विंडो भी दिख जाती है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको जिस तरीके से रूम दिख जाता है। इस रूम का मैंने साइज़ दिया हुआ है ग्यारह बाई बारह, ग्यारह बाई बारह का आपका रूम दिया गया है। देख सकते हैं आप ग्यारह बाई बारह का। सारे साइज़ में दीवार को हटा के आपको बता रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से एंट्री मिलता है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको पूजा घर मिल जाता है। अगर आप पूजा घर नहीं बनाना चाहते तो स्टोर रूम बना सकते हैं। इस स्पेस का मैंने साइज़ रखा हुआ है चार बाई छः, ये चार बाई छः का आपका पूजा घर दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको ओपन किचन मिल जाती है हॉल में। अगर किचन आप क्लोज करना चाहते तो क्लोज भी कर सकते हैं। किचन के वेंटिलेशन इस साइड से आपको विंडो भी उपलब्ध कराई गई है। किचन का फुल्ली वेंटिलेशन होता रहेगा। इस किचन का मैंने साइज़ दिया हुआ है छः बाई नौ, ये छः बाई नौ की आपकी किचन दी गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से सत्ताईस बाई चालीस में five bedroom house plan complete बना हुआ है। देख सकते हैं आप फुल वेंटिलेशन साथ में, पूजा घर के साथ में आपका कंप्लीट प्लान दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हॉल के वेंटिलेशन जाल दिया, ये बाथरूम के पास में दिया, खुला भी रहता तब भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये छज्जा आपका तीन फीट का निकला, आप अपने हिसाब से निकाल सकते हैं। कुछ इस तरीके से फ्रंट का एलिवेशन बनाया, गाँव के हिसाब से पूरी डिजाइनिंग की गई है। सिंगल स्टोरी का आपका प्लान है, 5 Bedroom house plan. उम्मीद करता हूँ आज का प्लान बहुत ही पसंद आए। पसंद आए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, आज के लिए उतना ही। वीडियो देखने धन्यवाद।